ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ Aam Aadmi Party ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸ਼ਬਦੀ ਹਮਲਾ ਬੋਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਰਸਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਹੁਣ ਬੀਜੇਪੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਏਜੰਟ ਬਣ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ।
कैप्टन साहब और उनकी पार्टी ने कहा, उनकी सरकार ने कहा कि हम ऑल पार्टी मीटिंग बुलाएंगे और इन तीन काले कानूनों पर चर्चा करेंगे, लेकिन आज तक इन कानूनों पर ऑल पार्टी मीटिंग नहीं बुलाई। तीसरा पॉइंट, कैप्टन साहब जो प्रधानमंत्री मोदी जी के बेहद करीब हैं, उनके बहुत क्लोज कॉन्फिडेंट हैं, इन तीन काले कानूनों को खारिज करने के लिए वो राष्ट्रपति से समय मांगते, प्रधानमंत्री अपने दोस्त प्रधानमंत्री से समय नहीं मांगते। क्या ये तीन काले कानून राष्ट्रपति खारिज करेंगे या इन तीन काले कानूनों को देश का प्रधानमंत्री खारिज करेगा? लेकिन बरगलाने के लिए वो प्राइम मिनिस्टर से समय नहीं मांगते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से समय मांगते हैं। वो अपने महल से निकलते हैं और दिल्ली आते हैं अमित शाह जी देश के गृह मंत्री से मिलने। दिल्ली आते हैं, अमित शाह गृह मंत्री से मीटिंग करते हैं, लेकिन उस मीटिंग स्थल से 10 किलोमीटर दूर पंजाब के किसान बैठे थे, उनसे भी मिल लेते, उनसे नहीं मिले। अमित शाह से मिले, देश के किसान से नहीं मिले। अपनी पार्टी कांग्रेस पार्टी की प्रेसिडेंट सोनिया गांधी से भी नहीं मिले, देश के किसान से भी नहीं मिले, सिर्फ बीजेपी के नेता अमित शाह से मिलके चले गए। जब मीटिंग से निकले तो आप सब रिपोर्टर्स ने, मीडिया के सभी साथियों ने, पत्रकारों ने, ने मुख्यमंत्री साहब से पूछा कि मुख्यमंत्री साहब, अभी अमित शाह जी से आप मिलकर आए हैं, क्या अच्छी मीटिंग रही? क्या तीन काले कानूनों के बारे में बात हुई? क्या तीन काले कानून केंद्र सरकार वापस लेने जा रही है? तो मुख्यमंत्री साहब कहते हैं, कैप्टन साहब कहते हैं कि जी हमने तीन काले कानून पे बात नहीं करी, ये मीटिंग तो कोई इंटरनल सिक्योरिटी का विषय था, उस पर मीटिंग हुई है। आज पंजाब का किसान, बड़े बुजुर्ग, हमारे नौजवान, हमारी माताएं, हमारी बहनें इस खुले आसमान में singhu border, tikri border, Ghazipur, Delhi की दहलीज पर बैठे हैं, लेकिन कैप्टन साहब अमित शाह से मिलते हैं, लेकिन तीन काले कानून खारिज करने की बात नहीं करते हैं। ये खुद उन्होंने कहा, मैंने नहीं कहा।
केंद्र सरकार देश के किसान को कहती है कि हम ये तीन काले कानून खारिज नहीं करेंगे, अगर आपको खारिज कराने हैं तो सुप्रीम कोर्ट चले जाओ, हमसे मत बात करो, आंदोलन मत करो, सुप्रीम कोर्ट चले जाओ। देश का किसान कहता है हम नहीं जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, हम क्यों जाएं सुप्रीम कोर्ट, लोकतंत्र है, हम तो आपसे लड़ाई लड़के अपना हक लेंगे। लेकिन केंद्र सरकार कहती है, बीजेपी कहती है कि सुप्रीम कोर्ट जाओ, और बीजेपी के सुप्रीम कोर्ट का बयान देने के कुछ ही दिनों बाद पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर भी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जाओ, आंदोलन समाप्त करो, सुप्रीम कोर्ट जाओ, मैं भी सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। यानी कि वो चाहते हैं कि आंदोलन खत्म हो जाए, उनका एक ही लक्ष्य है कि ये पूरा आंदोलन समाप्त हो जाए। आप तो बीजेपी की धुन पे नाच रहे हो। अब मेरा एक सुझाव है कि बीजेपी के एजेंट में, बीजेपी के एजेंट के रूप में काम करना बंद करके आप फॉर्मली, औपचारिक तौर पे बीजेपी को ज्वाइन कर लीजिए।
ਤੇ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਦੇਖੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ Aam Aadmi Party ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਦੇ Aam Aadmi Party ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਨੇ ਬੀਜੇਪੀ ਤੇ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਸਾਧਿਆ।
बीजेपी के नेताओं द्वारा एक षड्यंत्र के तहत, कंस्पिरेसी के तल-, चलते हमारे पाक साफ आंदोलन को, देश के किसान के, पंजाब के किसान के पाक साफ आंदोलन को बदनाम करने के लिए, तोहमतें लगाने के लिए उसके ऊपर और उसको कलंकित करने के लिए, डिफेम करने के लिए जो एक षड्यंत्र चलाया जा रहा है, जिसमें लगातार बीजेपी के नेता देश के किसान को, पंजाब के किसान को गालियां देते हैं, कभी आतंकवादी कहते हैं, कभी उन्हें दलाल कहते हैं, कभी उन्हें चीन और पाकिस्तान का एजेंट कहते हैं। इन बयानों से आहत होकर, परेशान होकर, तकलीफ में किसान ने यह फैसला लिया कि सड़क पे तो लड़ाई लड़ेंगे इन भाजपा के नेताओं के साथ, लेकिन भाजपा के नेताओं के खिलाफ अब हम कोर्ट में भी लड़ाई लड़ेंगे, कोर्ट से भी इंसाफ चाहेंगे, अदालत का दरवाजा भी खटखटाएंगे।
ਤੇ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੀਗਲ ਮਦਦ ਵੀ Aam Aadmi Party ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ।
Aam Aadmi Party ने, अरविंद केजरीवाल जी ने कसम खाई कि हम किसान को सारी मदद देंगे, लीगल एड और असिस्टेंस, पूरी कानूनी मदद हम किसानों को देंगे और इस इंसाफ की लड़ाई में उनका साथ देंगे। न्यायपालिका में अदालत का दरवाजा खटखटाना, नोटिस भेजने से मानहानि का केस लड़ने तक उनका सहयोग करेंगे। इसी के चलते, इसी सेवा के चलते कई किसानों ने हमसे संपर्क किया कि हम फलाने नेता के खिलाफ मानहानि का मुकदमा करना चाहते हैं, फलाने नेता ने हमें गाली दी, उसके खिलाफ हम डेफेमेशन का केस करना चाहते हैं। और हमने कहा हम आपको साथ देंगे, Aam Aadmi Party आपके लिए लड़ाई लड़ेगी। कि अब सब्र का बांध टूट चुका है, अब हम लोगों को, देश के किसान को, देश के अन्नदाता को, जो हमारा देवता है, हमारा भगवान है, उसे अगर अब कोई आतंकवादी कहेगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। जिसको भाजपा वाले आतंकवादी कह रहे हैं, उसी का बेटा आज अंतर्राष्ट्रीय सरहद पे, बॉर्डर पे भारत की रक्षा करता है। इसी अन्नदाता का बेटा अपनी भारत माता को बचाने के लिए हंसते हंसते अपनी छाती पे, अपने सीने पे गोलियां खा के शहीद हो जाता है। जिस आदमी को, जिस किसान को आज भाजपा के लोग आतंकवादी कह रहे हैं, चीन पाकिस्तान का एजेंट कह रहे हैं, हम मरते दम तक देश के किसान के साथ हैं, इस आंदोलन में साथ हैं। मरते दम तक हर संभव मदद, चाहे वो लंगर से लेकर के कंबल तक की सेवा हो, टॉयलेट से लेकर पानी उपलब्ध कराने की सेवा हो, singhu border पे वाईफाई लगाने की सेवा हो, या फिर ये मानहानि मुकदमे करने के लिए लीगल असिस्टेंस, कानूनी मदद देने की सेवा हो, Aam Aadmi Party और अरविंद केजरीवाल आखिरी दम तक देश के किसान के साथ खड़े हैं।
ਤੇ Aam Aadmi Party ਦੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕਈ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ। Raghav Chadha ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ। Aam Aadmi Party ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ।
अ, जहां तक शहादत की बात हुई, आपका बिल्कुल जायज सवाल है कि 50 से ज्यादा किसानों की शहादत इस आंदोलन में हो गई। इस ठंड में जो लोग संघर्ष कर रहे हैं उन्होंने अपने जानों का अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। Aam Aadmi Party एक पार्टी के तौर पे उन सारे शहीद परिवारों से जाकर मिली, अपनी संवेदनाएं व्यक्त करी और मैं खुद अभी 1 जनवरी और 2 जनवरी के दौरे पर जब अमृतसर, मोगा, धर्मकोट उस पूरे इलाके में था, मैंने खुद वहां पे जहां लोगों की शहादत हुई वहां जाकर आर्थिक मदद अपने से दी है। अब आर्थिक मदद कितनी थी, क्या थी, उस बारे में बात करके उस शहादत के मैं इतनी बड़ी शहादत को कम नहीं करना चाहता, लेकिन हमने अपनी तरफ से फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दी, आर्थिक मदद भी दी, परिवार के साथ सामाजिक तौर पे, आर्थिक तौर पे खड़े हैं। और भी कोई मदद होगी तो हम वो मदद करने के लिए तैयार हैं।